स्टूडेंट्स, only super quiz में आपका स्वागत है। आज मैं आपको geography पॉलिटिकल history के क्वेश्चन करवाने जा रही हूँ। इसमें पहला क्वेश्चन देखिए, human development index is prepared by means S D S D I. मानव विकास सूचकांक कौन तैयार करता है? ए यूएनडीपी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, B W T O, C I M F, D W H O. दोबारा देखिए इसको। ए संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, बी विश्व व्यापार संगठन, सी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, डी विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसका सही आंसर दीजिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए यूएनडीपी, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, United Nations Development Project Programme. So option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, which one of the following reflects back more sunlight as compare to other three. निम्न में से कौन सूर्य के प्रकाश को अन्य तीन की तुलना में अधिक परावर्तित करता है? ए रेतीला रेगिस्तान, बी धान की फसल वाली भूमि, सी ताजी बर्फ से ढकी भूमि, डी मैदानी भूमि। दोबारा देखिए इसको। A sand desert, B paddy cropland, C land covered with fresh snow, D prairie land. इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा land covered with fresh snow, ताजी बर्फ से ढकी भूमि। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, माजुली जो दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है किस राज्य में पड़ता है? Majuli the largest river island in the world lies in the state of A Arunachal Pradesh, B Assam, C Tripura, D Mizoram. इसका सही आंसर होगा बी असम। माजुली है जो रिवर आइलैंड है वो असम राज्य में पड़ता है। Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, bauxite is used as raw material by which industry. किस उद्योग द्वारा बॉक्साइट का प्रयोग कच्चे माल के रूप में किया जाता है? A aluminium, B iron, C steel, D gold. A aluminium, B लोहा, सी स्टील, डी सोना। इसका आंसर दीजिए।
इसका सही आंसर होगा option A aluminium. Option A is right answer. Next question is consider the following statements. निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Damodar Valley Corporation is the first multipurpose river valley project of independent India. Damodar घाटी निगम स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। नंबर दो, Damodar Valley Corporation includes thermal and gas power station. Damodar नदी घाटी निगम में तापीय और गैस ऊर्जा संयंत्र शामिल हैं। Which of the statements given above is or are correct? A one only, B two only, C both one and two, D neither one और नोर टू। इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा option C both one and two. इसमें दोनों आएंगे। दामोदर घाटी निगम स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। नंबर दो, दामोदर नदी घाटी निगम में तापीय और गैस ऊर्जा संयंत्र शामिल हैं। Option C right answer. Next question is the large collection of stars, dust and gas held together by gravitational attraction between components is known as. घटकों के बीच गुरुत्वाकर्षण के द्वारा भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारों, धूल और गैस को क्या कहते हैं? ए क्लस्टर गुच्छा, बी एटमॉस्फेयर वायुमंडल, सी गैलेक्सी आकाशगंगा, डी सन फैमिली सौर परिवार। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी गैलेक्सी आकाशगंगा। आकाशगंगा होगा इसका answer. Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, the driest location on earth is in which country? पृथ्वी पर सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? A Kenya, B Chile, C Congo, D Libya. दोबारा देखिए इसको, driest location on earth is in which country? इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर है option B Chile. Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, consider the following statements which of them is incorrect. निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, भारतीय राज्यों के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? A Punjab has four international airports, Punjab में चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। B Gujarat has the highest number of airports, Gujarat में सबसे अधिक हवाई अड्डे हैं। C Kerala has the highest density of airports, Kerala में हवाई अड्डों का सर्वाधिक घनत्व है। डी नन इज इनकरेक्ट, कोई भी गलत नहीं है। इसका सही आंसर दीजिए।
दोबारा देखिए इसको, केरल में हवाई अड्डों का घनत्व सबसे सर्वाधिक है, ये बात बिल्कुल सही है। गुजरात में सबसे अधिक हवाई अड्डे हैं, ये भी बात सही है। और ऑप्शन ए है जो इसका आंसर होगा। पंजाब में चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं, ये गलत है। Option A is right answer, option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, mechanisation of Indian agriculture on a considerable scale is not possible due to. भारतीय कृषि का यांत्रिकरण पर्याप्त स्तर तक संभव नहीं है, इसकी वजह है ए छोटे जोत small holdings, B lack of tractors tractor की कमी, C poverty of the peasants किसानों की गरीबी, D indifference of the people लोगों की उदासीनता। इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर है ए छोटे जोत, option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, वह जल प्रणाली जिसमें किसी नदी में सहायक नदियां समकोण पर मिलती हैं। A drainage pattern where is river is joined by its tributaries approximately at right angles is A द्रुमाकृतिक डेंड्रिटिक, बी ट्रेलिस जाली, सी रेक्टेंगुलर आयताकार, डी रेडियल त्रिज्यीय। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ट्रेलिस जाली, जाली है इसका answer. Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, the core of the earth is also known as. पृथ्वी के कोर को किस नाम से जाना जाता है? ए लिथोस्फीयर स्थलमंडल, बी मीजोस्फीयर मध्यमंडल, सी बैरीस्फीयर गुरुमंडल, डी सेंट्रोस्फीयर परितारक केंद्र। इसका आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी बैरीस्फीयर गुरुमंडल। पृथ्वी का कोर है जो गुरुमंडल के नाम से जाना जाता है। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Match the following and select the correct answer from the codes given below. निम्नलिखित का मिलान करें और नीचे दिए गए कूटों की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। ए सॉरी क्रॉप्स फसलें, प्रोड्यूसिंग स्टेट उत्पादक राज्य, टी चाय, गन्ना, मूंगफली और सेब। इसका, इसके जो स्टेट है जो देखिए, हिमाचल प्रदेश, असम, उत्तर प्रदेश, गुजरात। इसका सही आंसर, इसका सही मिलान कीजिए।
इसका सही आंसर होगा चाय है जो असम में पैदा होती है और गन्ना है वो उत्तर प्रदेश में, मूंगफली गुजरात में और सेब है जो हिमाचल प्रदेश में पैदा होते हैं। तो इसका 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 ऑप्शन है बी, चाय असम, गन्ना उत्तर प्रदेश, मूंगफली गुजरात और सेब है जो Himachal Pradesh. Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, इनमें से कौन सा गलत है? Consider the following statements, which of them is incorrect. Bharat का सबसे बड़ा बौद्ध मठ असम में है। कोन्याक भाषा नागालैंड में बोली जाती है। दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप असम में है। सिक्किम भारत संघ का सबसे कम आबादी वाला राज्य है। इसका सही आंसर बता बत, बताइए। इसका सही आंसर होगा भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ असम में है। ये गलत है। इसका सबसे बड़ा बौद्ध मठ कहाँ पर है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, दिए गए महाद्वीपों का पृथ्वी की भूमि पर उनकी हिस्सेदारी के घटते क्रम में कौन सा क्रम सही है? ए उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, यूरोप। बी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप। सी उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका। डी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका। इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Europe. Africa, North America, South America, Europe. Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा कथन सही नहीं है? पश्चिमी घाट अपने क्षेत्र उत्तरी उत्तरी क्षेत्र में तुलनात्मक रूप से अधिक ऊंचे हैं। बी अनाईमुड़ी पश्चिम घाटों की सबसे ऊंची चोटी है। सी तापी नदी दक्षिण सतपुड़ा के दक्षिण में पड़ती है। डी नर्मदा और तापी नदी घाटियों के को प्राचीन दरार घाटी कहा जाता है। इसका दोबारा देखिए, कौन सा कथन सही नहीं है? पश्चिम घाट अपने उत्तरी क्षेत्र में तुलनात्मक रूप से अधिक ऊंचे हैं। बी अनाईमुड़ी पश्चिम घाटों की सबसे ऊंची चोटी है। सी तापी नदी सतपुड़ा के दक्षिण में पड़ती है। डी नर्मदा और तापी नदी घाटियों को प्राचीन दरार घाटी कहा जाता है।
इसका सही आंसर है ऑप्शन ए पश्चिमी घाट अपने उत्तरी क्षेत्र में तुलनात्मक रूप से अधिक ऊंचे हैं। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, generally the soil of the northern plains of India has been formed by. Bharat के उत्तरी मैदानों की मृदा का निर्माण आमतौर पर किसके द्वारा हुआ है? ए अवक्रमण, बी उच्चयन, सी अंतःस्थानीय अपक्षय, डी अपरदन। दोबारा देखिए इसको, ए अवक्रमण, बी उच्चयन, सी अंतःस्थानीय अपक्षय, डी इरोजन। इसका आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी एग्रेडेशन उच्चयन। Option B is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, Kazi Nazrul Islam is the national poet of. Kazi Nazrul Islam कहाँ के राष्ट्रीय कवि हैं? A option A Bangladesh, B Afghanistan, C Indonesia, D Pakistan. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। काजी नजरुल इस्लाम बांग्लादेश के राष्ट्रीय कवि हैं। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखो, India of my dreams book is this collection of whose speeches and notes. India of my dream पुस्तक किसके द्वारा, किसके भाषण टिप्पणियों का संग्रह है? A Sardar Vallabh Bhai Patel, C B Jawaharlal Nehru, C Mahatma Gandhi, D doctor Rajendra Prasad. इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने इस बुक को लिखा है। और माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ ये भी महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई बुक है। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, वो among the following is or was the longest serving prime minister और बांग्लादेश। बांग्लादेश के लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री, बांग्लादेश के, के लंबे समय तक रहने वाले प्रधानमंत्री कौन है? A Khaleda Zia, C B Sheikh Mujibur Rahman, C Shah Azizur Rahman, D Sheikh Hasina. इसका सही आंसर दीजिए। Very good question, most important question है ये, क्योंकि बांग्लादेश है जो हमारा पड़ोसी देश है इसलिए इसके बारे में पूछ लिया जाता है।
इसका सही आंसर होगा शेख हसीना। शेख हसीना 2009 से अब तक कार्यरत हैं। ये सबसे लंबे समय तक प्रधानमंत्री रही हैं शेख हसीना। अगला क्वेश्चन देखिए, वास्को डी गामा कालीकट किस वर्ष पहुँचा था? In which year did Vasco da Gama landed in Calicut Kozhikode? A 1442, B 1458, C 1472, D 1498। इसका सही आंसर दीजिए। और वास्को डी गामा ने किसकी खोज की थी, इसको आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे। और इस वास्को डी गामा का, वास्को डी गामा का स्वागत राजा जमोरिन ने किया था। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑप्शन डी चौदह सौ अठानवे, फोर्टीन नाइन्टी एट में वास्को डी गामा कालीकट पहुँचा था। और वास्को डी गामा ने किसकी खोज की थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। Option D is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, केरल के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? वो among the following was the first prime chief minister of Kerala. A Pattom A Thanu Pillai, B R Shankar, C Achutha Menon, D E M S Namboodiripad. इसका सही आंसर बता बताइए, केरल के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? इसका सही आंसर होगा D E M S Namboodiripad. Option D is right answer. आपको इसका सही आंसर होगा केरल के पहले मुख्यमंत्री थे E M S Namboodiripad. Option D is right answer. Kerala के पहले मुख्यमंत्री का नाम है ये। Option D is right answer. आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे। अगला क्वेश्चन देखिए, तनख किस धर्म संप्रदाय का पवित्र ग्रंथ है? The Tanakh is the sacred text of which religion sect? A A यहूदी, बी ताओ धर्म, सी जैन बौद्ध, डी कन्फ्यूशियस। इसका सही आंसर दीजिए, तनख किस धर्म संप्रदाय का पवित्र ग्रंथ है? तनख। इसका सही आंसर है ए यहूदी। तनख है जो यहूदी संप्रदाय का पवित्र ग्रंथ है। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह शहर निम्न में से कौन सा था? Which of the following was a port city of the Indus valley civilization? A Kalibangan, B Lothal, C Rakhigarhi, D Dholavira. इसका दोबारा देखिए, कालीबंगा, लोथल, राखीगढ़ी और धोलावीरा। इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी लोथल। लोथल है जो भोगवा नदी के किनारे है गुजरात में, और यह सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह शहर है। कालीबंगा राजस्थान में आता है, राखीगढ़ी हरियाणा में और धोलावीरा भी गुजरात में है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Option B is right answer.
अगला क्वेश्चन देखिए, the former princely state of Tripura in the north eastern part of India was ruled by dynasty. Bharat में उत्तर पूर्व में भाग में स्थित पूर्व रियासती राज्य त्रिपुरा पर किस वंश का शासन था? ए है है, बी माणिक्य, सी नागवंशी, डी अहोम। इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी माणिक्य। माणिक्य वंश का शासन था। Option B right answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं। Assumed the title of Ganga Ganga Gangaikonda Chola या गंग और the conqueror of the river Ganga. Khalistan ने गंगे कोंड चोल और गंगा नदी की विजेता की उपाधि धारण की थी। ए राजराज चोल, बी राजाराज चोल प्रथम, सी राजेंद्र चोल प्रथम, डी विजयालय चोल। ऑप्शन दोबारा सुन लीजिए इसका ध्यान से एक बार। Rajadhiraj Chola, B Rajendra Rajaraja Chola, C Rajendra Chola, D Vijayalaya Chola. इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी राजेंद्र चोल। राजेंद्र चोल चोल वंश का सबसे अधिक प्रतापी शासक रहा है। इसने ही गंगे कोंड की उपाधि धारण की थी। Option C is right answer. और अगला क्वेश्चन देखिए, भवाई एक पारंपरिक नृत्य है, कहाँ का है? A Gujarat, B Bihar, C Punjab, D Maharashtra. Bhavai is a traditional dance form of Gujarat, Bihar, Punjab, Maharashtra. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गुजरात। भवाई है जो गुजरात का पारंपरिक नृत्य रूप है। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, was a professor of political science and economics at the university of Taxila. Taxila में राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के प्राध्यापक कौन थे? A Samudragupta, B Kautilya, C Ajatashatru, D Bindusara. दोबारा देखिए इसको, तक्षशिला में पॉलिटिकल साइंस और economics का अध्यापक कौन था? A Samudragupta, B Kautilya, C Ajatashatru, D Bindusara. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी कौटिल्य। कौटिल्य की पुस्तक का नाम आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। Option B is right answer. और आपको ये बताना है कि तक्षशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी।
अगला क्वेश्चन है, the commission was set up to investigate the Jallianwala Bagh massacre. Jallianwala Bagh नरसंहार की जांच करने के लिए कौन से आयोग का गठन किया गया था? ए हंटर आयोग, B Butler, C Sandler, C D Campbell. इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन, ऑप्शन ए हंटर आयोग। हंटर कमीशन का गठन किया गया था। और आपको ये, ये भी बताना है कमेंट बॉक्स में कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, बैसाखी दिवस 1931 पर लोगों के जमावड़े पर खालिस्तान द्वारा जारी फायरिंग ऑर्डर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक महत्वपूर्ण मोड़ बन गया। A Lord Wellesley, B General Dyer, C Lord Cornwallis, D Warren Hastings. इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी जनरल डायर। और 1931 में ही भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव को फांसी दी गई थी। 23 मार्च 1931, 23 मार्च को हम शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। Option B right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, Maharani Gayatri Devi was a member of the, Maharani Gayatri Devi सदस्य थी। A Swatantrata party, B Bharatiya Janata party, C Bahujan Samaj party, D Indian National Congress party. इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर है ए स्वतंत्रता पार्टी से की सदस्य थी महारानी गायत्री देवी। और महारानी गायत्री देवी का संबंध, महारानी गायत्री देवी कौन से राज्य से बिलोंग करती थी? इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में देंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, मंगल पांडे ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला करने के कारण मंगल पांडे को फांसी दे दी गई थी। कहाँ पे? Mangal Pandey was hanged in 1857 for attacking the British officer in A Allahabad, B C बना B Banaras, C Calcutta, D Barrackpore. इसका सही आंसर दीजिए। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये अठारह की क्रांति संबंधित क्वेश्चन है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी बैरकपुर। बैरकपुर में मंगल पांडे को फांसी दी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, खालिस्तान काल को भारतीय इतिहास के स्वर्णिम काल के रूप में परिभाषित किया गया है। Golden age of Indian history. A Mughal, B Maratha, C Gupta, D Buddhist. Option A is Mughal, B Maratha, C Gupta, D Buddhist. The period has been described as the golden age of Indian history. इसका सही आंसर दीजिए।
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी गुप्त। गुप्त काल को भारतीय इतिहास में स्वर्णिम काल कहा जाता है, यानी गोल्डन एज कहा जाता है। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, India is considered as a republic mainly because the head of the state is elected, it gained independence on fifteenth August 1947, it has its own written constitution, D it is having a parliamentary form of government. Option A दोबारा देखिए, भारत को गणतंत्र रूप से मुख्य रूप से क्यों माना गया है? ए राज्य का प्रमुख चुना जाता है, बी इसे 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्रता मिली थी, सी इसका अपना लिखित संविधान है, डी यह सरकार का संसदीय रूप है। इसका सही आंसर होगा option A the head of the state is elected, राज्य का प्रमुख चुना जाता है, इसलिए भारत को गणतंत्र माना जाता है, रिपब्लिक माना जाता है भारत को। और ये आपको पता होना चाहिए रिपब्लिक डे कब मनाया जाता है, और इसका कमेंट बॉक्स में आंसर दें। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित कार्यों में कौन सा महिला आयोग के लिए राष्ट्रीय आयोग द्वारा किया जाता है? ए महिला संबंधित कानूनों के उल्लंघन के मामलों को उठाने के लिए, बी महिलाओं के लिए सुरक्षा उपायों संबंधित सभी मामलों की जांच करना, सी महिलाओं संबंधित किसी मामले पर सरकार को रिपोर्ट प्रस्तुत करना, डी उपरोक्त सभी। दोबारा देखिए, कौन सा है जो महिला आयोग के लिए राष्ट्रीय आयोग द्वारा किया जाता है, कौन सा कार्य है? इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑल ऑफ the above, सभी। इसका सही answer option D, option D is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, representation of any state in Rajya Sabha is according to. Rajya Sabha में किसी राज्य का प्रतिनिधित्व किसके अनुसार होता है? ए राज्य का क्षेत्र, B population of the state राज्य की जनसंख्या, सी राज्य से लोकसभा में प्रतिनिधियों की संख्या, डी प्रत्येक राज्य से उम्मीदवारों की निश्चित संख्या। सही आंसर दीजिए इसका। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी राज्य की जनसंख्या के अनुसार किसी राज्य का प्रतिनिधित्व होता है। Option B is right answer, population of the state. अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि राष्ट्रपति संबंधित है। The electoral college that elects the president of India consist of. Bharat के राष्ट्रपति का चुनाव करने वाले निर्वाचक मंडल कौन से हैं? ए सभी राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, बी लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के सदस्य, सी लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, डी राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। दोबारा देखिए इसको, A elected members of all the state legislatures, B members of the Lok Sabha and state assemblies, C elected members of the Lok Sabha, Rajya Sabha and state assemblies, D elected members of the Rajya Sabha and state legislatures.
ये सभी को पता होना चाहिए कि हम राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है। ऑप्शन सी, इसका आंसर है ऑप्शन सी, लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं। Elected members of the Lok Sabha, Rajya Sabha और स्टेट असेंबलीज। और राष्ट्रपति के चुनाव में विधान परिषद के सदस्य भाग नहीं लेते हैं। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, the basic structure of our constitution was proclaimed by the Supreme Court in. हमारे संविधान की मूल संरचना को उच्चतम न्यायालय द्वारा घोषित किया गया था। A Kesavananda Bharati case, B Golaknath case, C Minerva milk mills case, D Gopalan case. Phone इसका सही आंसर दीजिए। दोबारा देखिए, Kesavananda Bharati case, Golaknath case, Minerva Mills case, Gopalan case. इसका सही आंसर होगा Kesavananda Bharati case. Kesavananda Bharati case है इसका answer. Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, Balwant Rai Mehta committee was associated with. Balwant Rai Mehta किस समिति जुड़े थे? ए औद्योगिक नीति, बी बैंकिंग सुधार, सी पंचायती राज, डी केंद्र राज्य संबंध। इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा सी पंचायती राज। अब आपको ये बताना है कि पंचायती राज की शुरुआत कहाँ से हुई थी। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे, देंगे। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा किस एक्ट में सिविल सेवकों के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन किया? एक बार क्वेश्चन दोबारा देखिए, किस एक्ट में सिविल सेवकों के लिए खुली प्रतियोगिता का आयोजन शुरू करने का प्रयास किया गया? A charter act of 1853, B charter act of 1833, C Pitt's India act, D regulating act of 1773। इसका सही आंसर होगा option B charter act of 1833 और इसको इंट्रोड्यूस किया गया इन 1853 में। और गवर्नर जनरल कौन था इंडिया को उस टाइम? Lord William Bentinck. अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा एक्ट विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग करने के लिए जिम्मेदार है? ए अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट, बी अठारह सौ तैंतीस का charter act, C Pitt's India act, D regulating act of eighteen seventeen seventy three. सही आंसर दीजिए इसका। इसका सही आंसर होगा option A charter act of 1853। और पहले वाला कौन सा था खुली प्रतियोगिता सिविल सेवकों के लिए? उसका था 1833। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, किस एक्ट ने पृथक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की? ए उन्नीस सौ नौ का भारतीय परिषद अधिनियम, बी मोर्ले मिंटो सुधार, सी ये दोनों, डी नन ऑफ दी, दोनों में से कोई नहीं। Which act introduce the system of separate electorates? किस एक्ट ने पृथक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की?
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी दोनों, मार्ले मिंटो सुधार और भारत का परिषद अधिनियम 1909। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की संविधान समिति के सलाहकार कौन थे? A doctor Rajendra Prasad, B doctor B R Ambedkar, C sir B N Rao, D Shri K M Munshi. इसका दोबारा देखिए, वो are the constitutional adviser to the constituent assembly of India. इसका सही आंसर दीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका सही आंसर होगा option C sir B N Rao. Sir B N Rao हैं जो भारत की संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। दोबारा देखिए, option C sir B N Rao इस संवैधानिक सभा के संवैधानिक सलाहकार थे। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, वो was the first speaker of independent India Lok Sabha. स्वतंत्र भारत की लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? A Hukam Singh, B Baliram Bhagat, C Raja Ravi Rai, D G V Mavalankar. इसका सही आंसर दीजिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी जी वी मावलंकर थे, गणेश वासुदेव मावलंकर। और आपको ये पता होना चाहिए जो अब लोकसभा चल रही है, वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? लोकसभा के अध्यक्ष हैं जो ओम बिरला हैं, जो राजस्थान से हैं। Option option D right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, संविधान में संसदीय प्रक्रिया की कुछ कार्रवाई इस एक्ट से प्रभावित हैं। Some devices of parliamentary proceedings in constitution of India was inspired by A Indian Council Act of 1909, B Charter Act of 1833, C Charter Act of 1853, D Pitt's India Act. इसका सही आंसर होगा 1909 का भारत परिषद अधिनियम। On option A is right answer. अगला क्वेश्चन देखिए, भारत संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य शामिल हैं? How many fundamental duties are included included in Indian constitution? A नौ, बी दस, सी ग्यारह, डी बारह। इसको दोबारा देखिए, मौलिक कर्तव्य कितने हैं? इसका सही आंसर दीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी ग्यारह। ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं और इनको इक्यावन ए, इनका अनुच्छेद है जो इक्यावन ए है और बयालीस संशोधन के तहत इनको लिया गया है। Option A, option C is right answer. यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगे तो इसको only super quiz को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का संविधान ये कहता है कि संसद के दोनों।
खा लेना तो बकवास कर रही मेरे सामने।